नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर प्रीवियस वीडियो में हमने बातचीत किया था बिटकॉइन के बारे में कि बिटकॉइन का प्राइस 28,000 डॉलर तक जा सकता है। उसका मतलब ये नहीं कि बेयर रन खत्म हो गया और बुल रन स्टार्ट हो गया, उसका मतलब ये है कि वहां पर वो रिटेस्ट करने जाएगा। और क्यों जाएगा उसका तीन रीजन है, वो रीजन मैं इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि लोगों का कमेंट आ रहा था, फैमिली का कमेंट आ रहा था कि सागर भाई सही से बताओ। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक चार्ट ओपन किया है, टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन। ये जो चार्ट है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन दिखाता है टोटल Cryptocurrency का। तो सबसे पहले यहाँ पर इस चार्ट को देखते हैं, फिर अगेन यहाँ पर बिटकॉइन का एनालिसिस करेंगे और कहाँ हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। तो देखो ये है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट। यहाँ पर हम लाइन को प्लॉट कर लेते हैं फटाफट, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाया। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर एक डंप लगाया था टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन ने। यहाँ पर जो चार्ट क्या दिखा रहा है 763 बिलियन डॉलर का एक डंप लगाया था। उसके बाद एक ट्रेंड में चला गया था, देखो साइडवेज ट्रेंड में ये चला गया था टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट। तो फिर इजीली यहाँ पर एक दिन यहाँ पर ऐसा आया कि इसको ब्रेकआउट किया, अगेन रिटेस्ट किया, तो अगेन यहाँ पर ये ट्राई कर रहा है ये एरिया तक जाने की, मतलब अगेन इसका जो रेजिस्टेंस एरिया आएगा 1.26 ट्रिलियन डॉलर। मतलब अभी भी अगेन हमें ऑल्ट कॉइन में रैली देखने को मिलेगा जब तक ये जो टोटल चार्ट है यहाँ तक नहीं पहुंचता, क्योंकि ऑलरेडी ब्रेकआउट किया है, रिटेस्ट किया है, अगेन ट्राई किया है। सबसे पहले मैंने ये देखा, फिर आप लोगों के साथ वो वीडियो मैंने शॉर्ट में समझाया था, अब यहाँ पर मैं थोड़ा लॉन्ग में समझा देता हूँ। तो देखो अगेन यहाँ पर अब ये जा रहा है और ये एरिया तक आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट है, सबसे पहले ये जो मैंने लाइन प्लॉट किया है यहाँ से ही सपोर्ट लेके अगेन ट्राई किया था। सबसे पहले ये हिट किया था 2.57 ट्रिलियन डॉलर, फिर अगेन डंप आया तो यही यही लाइन पर इसने सपोर्ट लेके अगेन उसने ट्राई किया था तकरीबन 3.01 ट्रिलियन डॉलर। फिर अगेन देखो ये धीरे धीरे डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया, तो यहाँ तक गिरे, बट अभी जो एरिया और सिनेरियो दिख रहा है तो मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये इसे रिटेस्ट करने जा रहा है और अब जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये जो एक बॉक्स में यहाँ पर प्राइस था उससे बाहर निकल चुका है, रिटेस्ट भी कर चुका है और अगेन ट्राई भी कर चुका है, तो अगेन कंटिन्यू रहेगा और 1.26 ट्रिलियन मैक्सिमम इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ सकता है। मतलब ये चार्ट आपको जाता हुआ नजर में जा सकता है। तो देखो फ्रेंड्स, ये मैं समझाना चाहता था सबसे पहले, क्योंकि आपके दिमाग में जो घूम रहा है वो क्लियर हो जाए। और ये छोटा मोटा रेजिस्टेंस नहीं है, यहाँ से रिजेक्शन मिलने के चांस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कोई भी चार्ट बनता है डायरेक्टली डाउन ट्रेंड हो तो डायरेक्टली नहीं होता। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, डायरेक्टली चार्ट नीचे नहीं जाता है। सबसे पहले देखो ये टॉप मारा था, बहुत बड़ा डंप, फिर अगेन थोड़ा बहुत ये बाउंस बैक देखने को मिला था। तो अगेन ये बहुत बड़ा डंप, तो यहाँ पर अगेन यही रेंज में बाउंस बैक हमें देखने को मिले। देखो ये होता है डाउन ट्रेंड में। अभी के लिए ये मत मानना कि अप ट्रेंड स्टार्ट हो गया, अभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि अभी मैं आगे बताऊंगा, आपका जो भी दिमाग में घूम रहा है वो क्लियर हो जाएगा। मैंने तैयारी इस बात के लिए कहा है कि आपको प्रॉफिट बुक करने के लिए तैयारी करना है। जब ये टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ तक पहुँचता है तो आपको एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना है और ब्रेकआउट कर देता है। देखो एक बार में कभी ब्रेकआउट नहीं होगा, और ब्रेकआउट तो भी कर देता है, कोई ऐसी न्यूज़ आ जाती है और ब्रेकआउट हो जाता है, तो अगेन थोड़ा ऊपर से बाइंग करेंगे। यहाँ पर सेलिंग बनता है, हम रिस्क नहीं ले सकते हैं। अब यहाँ पर बातचीत करेंगे बिटकॉइन के बारे में। बिटकॉइन बाउंस बैक कब होगा, बिटकॉइन में रैली कब देखी जाएगी? तो देखो डाउन ट्रेंड स्टार्ट होने से पहले बिटकॉइन थोड़ा अलर्ट करता है। जैसे कि मैंने पूरा चार्ट, सभी चार्ट देखे, चौदह का चार्ट देखा, देखो अलर्ट करता है। ये जो क्रॉस बन रहा है, ये जो क्रॉस बन रहा है, ये जो दोनों मैंने इंडिकेटर लगाया वो है एम ए, एक है फिफ्टीन डे मूविंग एवरेज, एक है two hundred day moving average. Alert दिखाता है, इसको बोलते हैं डेथ क्रॉस। जैसे ऊपर ऐसा बनता है और चार्ट नीचे जाता है तो डंप देखता है। देखो यहाँ पर भी डेथ क्रॉस हुआ, फिर चार्ट गया नीचे। अब ट्रेंड कब स्टार्ट होता है तो देखो अब इसको क्लियर करते तो नीचे भी ऐसा एक क्रॉस बने, उसको बोलते हैं गोल्डन क्रॉस। बार बार बनाए तो इस बार भी बनेगा, क्योंकि चार्ट है वो प्रीवियस हिस्ट्री को फॉलो करता है। तो बार बार बनाए, देखो यहाँ पर एक बार बना, दो बार बना, ये बनने के बाद मतलब प्राइस जब ऊपर हो और इससे नीचे कुछ ऐसा बने तो उससे बोलते हैं गोल्डन क्रॉस। फिर यहाँ पर सत्रह अठारह की रैली गई, अगेन ए डेथ क्रॉस बना, प्राइस नीचे गया, आप देख रहे हो, फिर धीरे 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 नीचे गया, इसे रिटेस्ट करता गया, प्राइस नीचे गया और यहाँ पर एक गोल्डन क्रॉस देखा गया, प्राइस ऊपर गया तकरीबन तेरह हज़ार डॉलर। ये डंप था, बॉटम देखे तो तीन हज़ार डॉलर और गया था तेरह हज़ार डॉलर। देखो ऐसा गोल्डन क्रॉस बनना चाहिए। और ये कब बनता है, ज़्यादा मार्केट साइड बेच जाती है फिर बनता है, मतलब एक अच्छी सपोर्ट बनानी चाहिए। डेली टाइम फ्रेम में देखा जाए तो कितने दिनों तक मार्केट साइड बेच गई थी तब जाके एक क्रॉस बना। क्रॉस बनने के बाद ऊपर एक वापस डेथ क्रॉस बना तो मार्केट गई नीचे, थोड़ा बहुत ऊपर गया, अगेन एक डेथ क्रॉस बना क्योंकि ये बना और मार्केट चली गई नीचे। फिर धीरे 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 ऊपर गए और यहाँ पर एक वापस गोल्डन क्रॉस बना। गोल्डन क्रॉस बनने के बाद ये रैली देखी गई। तो एक क्रॉस बनते ही उसके बाद मार्केट में कुछ होता है। देखो बार बार मैं देख रहा हूँ, हिस्ट्री देख रहा हूँ, तो इस बार भी देखो सबसे पहले ये डेथ क्रॉस बना, मार्केट नीचे गई, बॉटम पर गई, अगेन ऊपर गई, यहाँ पर डेथ क्रॉस बना, मार्केट अगेन नीचे गई, फिर यहाँ पर एक डेथ क्रॉस बना तो मार्केट सडन नीचे ही गई। देखो इसे रिटेस्ट किया है 200 डेली मूविंग एवरेज को, धीरे धीरे नीचे गई है। तो अभी ये लाइन यहाँ है, ये लाइन यहाँ है, दोनों को मिलाना है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, देखो थोड़ा सा ऐसे भी देखना है, प्रीवियस हिस्ट्री को भी देखना है कि बार बार क्या हुआ है, वो भी थोड़ा फॉलो करता है, 99% फॉलो करता ही है।
तो अभी के लिए देखो एक क्रॉस कब बन पाएगा। क्रॉस जो बनना है तो मार्केट को साइडवेज जाना पड़ेगा। अभी के लिए भले ही मार्केट यहाँ पर चली जाए बट वापस से मार्केट नीचे जाएगी, जैसे कि जो आप एरिया देख रहे हो, और वहाँ पर लंबे समय के लिए दो तीन महीने के लिए साइडवेज रहेगी, तब जाके कोई क्रॉस बनेगा, फिर मार्केट अगेन ट्राई करेगी। ये है मेरा एनालिसिस और मैं कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ। अगेन यहाँ पर बातचीत करेंगे बिटकॉइन का जो एनालिसिस है यहाँ पर करते हैं, और मैंने बॉक्स बनाए हैं, चार बॉक्स प्लॉट किए हैं। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी बिटकॉइन का प्राइस 24,550 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है और ये देखो ट्रेंड मैंने बनाया है, इसको जूम करके देखते हैं अभी हालात क्या है। इसका जो अभी के लिए रेजिस्टेंस एरिया आ रहा है वो आ रहा है 25,444 डॉलर। जब इसे तोड़ता है तो अगेन ये एरिया तक जा सकता है। बिटकॉइन का प्राइस 28,437 डॉलर नहीं तोड़ पाता है तो बिटकॉइन का प्राइस यही ट्रेंड में धीरे धीरे करके 28,000 डॉलर तक रिटेस्ट करने जाएगा। किस तरीके से जाएगा वो भी मैं दिखा देता हूँ। और जैसे 28,000 आपको दिखता है मेन और मेजर रेजिस्टेंस है, एक बार के लिए प्रॉफिट बुक करे, हम रिस्क नहीं ले सकते क्योंकि ऑलरेडी एक भी सपोर्ट ऐसी नहीं बनी है, ऐसे ये हो सकता है। और धीरे से ये हो गया 29,000 डॉलर तक बिटकॉइन का प्राइस इस तरीके से भी जा सकता है, या तो इसे तोड़ के डायरेक्टली भी जा सकता है। अगेन यहाँ पर मैंने ये भी एनालिसिस किया था कि ये जो 200 मैंने तीन रीज़न बताए थे। पहला रीज़न है ये ट्रेंड में धीरे धीरे जाके इसे रिटेस्ट करें, क्योंकि यहाँ से ब्रेकआउट तो हुआ था बट बिटकॉइन ने अभी तक रिटेस्ट नहीं किया है, तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये इसे रिटेस्ट करने जा रहा है, फिर अगेन ये बॉक्स में प्राइस आ जाए। ये जो लास्ट बॉक्स है यहाँ पर ध्यान से देखने की कोशिश करो, ये जो लास्ट बॉक्स है वो बॉक्स है बारह हज़ार डॉलर वाला एरिया। अगेन जो मेन सपोर्ट एरिया आएगा वो आएगा बारह हज़ार डॉलर, क्योंकि जैसे यहाँ से रिजेक्शन मिलता है तो प्राइस सबसे पहले सोलह हज़ार डॉलर, फिर हमें देखने को मिलेगा बारह हज़ार पाँच सौ डॉलर के अराउंड अराउंड। तो पहला रीज़न है इसको रिटेस्ट करने जाए, दूसरा रीज़न है इसे रिटेस्ट करने जाए, क्योंकि ये लाइन है 200 डेली मूविंग एवरेज। जैसे 15 डे मूविंग एवरेज को तोड़ता है तो 200 की तरफ जाने की कोशिश करता है। इसके पहले भी मैं बना है, यहाँ पर देखो सडन डंप लगा, जैसे 15 डे मूविंग एवरेज को बार बार तोड़ा, बार बार रिजेक्शन मिला और एक बार अगेन तोड़ के 200 डेली मूविंग एवरेज को टेस्ट किया। तो यहाँ पर हम नीचे ही रहे, 15 डे मूविंग एवरेज से नीचे ही रहे। यहाँ से दो बार ट्राई, एक बार रिजेक्शन मिला, दूसरी बार ट्राई किया, देखो जूम करते हैं तो इस बार इसने ब्रेकआउट कर दिया है। तो धीरे धीरे करके ये 200 डेली मूविंग एवरेज को टेस्ट करे। तो अभी ऐसे इतना टाइम लगेगा, देखो ऐसे नीचे आए फिर अगेन ऊपर जाए, नीचे आए अगेन ऊपर जाए, तब तक के लिए जो लाइन धीरे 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 चल के यहाँ तक आ जाएगी। और ये लाइन रेजिस्टेंस का काम करती है, ये एक रेजिस्टेंस है और ये दूसरा रेजिस्टेंस हो जाएगा, मतलब मेजर रेजिस्टेंस। डायरेक्टली ज़्यादा से ज़्यादा चांस रहेंगे मार्केट डाउन हो और ये एरिया पर आए, हमें एक नया बॉटम देखने को मिले। अगेन यहाँ पर बातचीत तीसरा रीजन देखें तो यहाँ पर वेल्स का गेम हो सकता है, वो रियल गेम ही है लोगों को लिक्विडेट करने के लिए, लोगों में फोमो लाने के लिए। लोग फोमो में आ जाते हैं और फटाफट बाइंग करते हैं, बट तैयारी में ये करा रहा हूँ कि आपको प्रॉफिट बुक करना है। जब बिटकॉइन का प्राइस 28,000 डॉलर से लेकर 30,000 डॉलर तक देखने को मिले तब हमें प्रॉफिट बुक कर लेना है और अगेन वेट करना, या तो इसका ब्रेकआउट हो जाए या फेकआउट निकल के ये एरिया तक वापस प्राइस हमें देखने को मिले तकरीबन बारह हज़ार डॉलर। बहुत सस्ता Cryptocurrency आपको मिलेगा। तो ये था मेरा एनालिसिस। और ये तीन बॉक्स इसलिए बनाया है क्योंकि ये बॉक्स में प्राइस था, यहाँ से ब्रेकआउट तो मिला था, ये लाइन को टेस्ट किया, अगेन रिजेक्शन मिला और ये बॉक्स बना, ये छोटा सा बना और ये तीसरा बॉक्स यहाँ पर बना। तो अगेन जैसे यहाँ टेस्ट किया उसी तरीके से ये एरिया तक टेस्ट कर सकता है। देखो एनालिसिस एनालिसिस होता है, ध्यान से देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा चांस है मार्केट नीचे आए, क्योंकि अभी तक ये जो दोनों लाइन है उसका क्रॉस कहीं भी देखने को नहीं मिला है। क्रॉस मतलब दोनों लाइन अभी मिले नहीं, ऐसा नहीं क्रॉस ही हो, दोनों लाइन एक साथ मिलनी चाहिए, फिर एक हमें ट्रेंड चेंज होता हुआ नज़र में आ सकता है। मतलब मार्केट जब तक ज़्यादा साइडवेज नहीं रहती तब तक ये दोनों लाइन मिल नहीं सकते हैं। मतलब अभी इतना ज़्यादा मार्केट साइडवेज नहीं रही है, तकरीबन तीन महीने तक मार्केट साइडवेज रहेगी तब जाके दोनों लाइन मिल पाएंगी। ये भी थोड़ा मेरा कैलकुलेशन है। आपका क्या व्यू पॉइंट है मुझे बता सकते हो। और मैंने जो बताना था बता दिया है, क्योंकि ये थोड़ा स्लोली बताया है और एकदम इजी लैंग्वेज में बताया है। अभी के लिए मार्केट रियली इसे टेस्ट करने ही जा रही है और फोमो क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है उतना ज़्यादा, क्योंकि देखो भाई मार्केट में इतना बड़ा सबसे पहले सपोर्ट एरिया था, क्योंकि ये गई रैली में यहाँ से सपोर्ट लेके ही मार्केट ऊपर गई थी, दूसरी बार यहाँ सपोर्ट लिया और तीसरी बार ये सपोर्ट लिया, तो इसको तोड़ तो दिया है बट कहीं आपको रिटेस्ट होता हुआ नज़र में नहीं आ रहा है, तो ये रिटेस्ट करने जा रहा है। तो धीरे धीरे जाएगा और रिटेस्ट करने के बाद अगेन डाउन ट्रेंड कंटिन्यू होगा ये एरिया। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा, मैं इसलिए फ्यूचर ट्रेड करने के लिए मना कर रहा हूँ। और जो लोग लिखना चाहते कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि ये वीडियो कैसा रहा। फैमिली बिल्कुल लिखे, क्योंकि नेगेटिव कमेंट बहुत आती है और आज के वीडियो से बहुत फ़ायदा हुआ होगा इससे पहले का वीडियो से, क्योंकि लोग शॉर्ट का सोच रहे थे और मैंने जो पोजीशन दिया था वो भी मैंने क्लोज करवा दिया है प्रीमियम वगैरह में, क्योंकि मैं अभी भी कंफर्म नहीं हूँ, कंफर्मेशन का वेट कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से रिजेक्शन मिलता है 25,600 डॉलर से, तो बिटकॉइन का प्राइस वापस से आपको ए एरिया में देखने को मिल सकता है 22,500 डॉलर के अराउंड अराउंड। ये है शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए है 28,000, उससे भी लंबे टाइम फ्रेम में देखोगे तो एरिया आप देख सकते हो। Good bye.